अवकल समीकरण जिसमें चरों को पृथक किया जा सके। ऐसे समीकरण जो dy by d x equal to f one of x into f two of y के स्वरूप में हो, उन्हें f of x d x equal to g of y d y के रूप में लिखा जा सकता है। तब हम यह कह सकते हैं कि समीकरण में चर पृथक करने योग्य है। ऐसे समीकरण का हल बाएँ व दाएँ पक्ष का क्रमशः x व y के सापेक्ष समाकलन करने पर ज्ञात किया जाता है। सापेक्ष समाकलित करके ज्ञात किया जा सकता है। इस प्रकार अभिष्ट हल है। Integration sign small f of x d x equal to integration sign g of y d y plus c, जहाँ c स्वेच्छ समाकलन अचर है। प्रश्नावली नौ दशमलव पाँच, पृष्ठ क्रमांक आठ सौ सैंतीस। अब हम जो सवाल हल करेंगे या प्रश्न सरल करेंगे, वह उसमें हम चर पृथक्करण विधि का उपयोग करेंगे। तो पहला अवकल समीकरण दिया गया है d y by d x equal to one plus y plus x plus x y. इस अवकल समीकरण को हमें सरल करना है। तो पहले यह कोशिश करेंगे कि चर राशियों को सेपरेट कर सकें। ये y है और x है, फिर ये एक्स वाई दोनों का गुना है। तो इस प्रकार यह जो फलन राइट साइड पर हमको दिख रहा है, इसे यदि हम दो गुणनखंड में तोड़ लें तो ये काम आसान हो सकता है। ये वन प्लस वाई प्लस, यदि इसमें से आप x को कॉमन लेंगे तो हमें मिल जाएगा वन प्लस वाई। तो यहाँ पर भी वन प्लस वाई है और यहाँ पर भी वन प्लस वाई है। तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं वन प्लस वाई इंटू, यहाँ पर वन है और यहाँ पर एक्स है, तो आप इसे लिख सकते हैं वन प्लस एक्स। तो d y by d x equal to है one plus x plus one plus y into one plus x. अब चर पृथक्करण विधि का उपयोग करेंगे और इसको लेफ्ट साइड में ले आएँगे और डी एक्स को राइट साइड में शिफ्ट कर लेंगे। तो ये है वन प्लस एक्स और डी एक्स। अब दोनों पक्षों का हम समाकलन करेंगे तो integration sign d y upon one plus y equal to integration sign one plus x d x. इसका समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा log of one plus y और एक का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा x और x का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू और प्लस सी, जहाँ पर c समाकलन नियतांक है। तो ये दिए गए समीकरण का हल है। या फिर इसे यदि आप और सरल करके लिखना चाहें तो ये आपको मिल जाएगा one plus y equal to, ये इधर लॉग है उधर जाकर के ई का पावर आ जाएगा, तो ये ई का power x plus x square by two plus c, और यहाँ से आप y का मान लिखना चाहें तो y इक्वल टू ई का power x plus x square by two plus c minus one.
ये भी इसका उत्तर हो सकता है। यहाँ तक भी आप सरल करते हैं, ये इसका उत्तर है, और और सरल करना चाहें तो ये लिख सकते हैं। तो ये दिए गए अवकल समीकरण का हल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला अवकल समीकरण दिया गया है d y by d x plus one plus y square upon one plus x square equal to zero. तो लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं कि दिया गया अवकल समीकरण है d y by d x plus one plus y square upon one plus x square equal to zero. तो d y by d x equal to minus sign one plus y square upon one plus x square. अब y वाले पद को एक तरफ और x वाले पद को एक तरफ ले आते हैं, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा d y upon one plus y square equal to minus sign d x upon one plus x square. अब दोनों पक्षों का समाकलन करेंगे, मिल जाएगा integration sign d y upon one plus y square और ये minus sign d x upon one plus x square और प्लस सी लिख सकते हैं जहां पर सी समाकलन नियतांक है। तो ये यहाँ से आपको मिल जाएगा टेन इनवर्स वाई और यहाँ से आपको मिल जाएगा tan inverse x plus c. इस पद को लेफ्ट में पक्षांतर कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा tan inverse x plus tan inverse y equal to c. और जैसा कि आप जानते हैं tan inverse x plus tan inverse y ये आपको मिलता है tan inverse x plus y upon one minus x y equal to c. या फिर और सरल करेंगे, टेन इनवर्स को राइट साइड में पक्षांतर कर देते हैं तो हमें मिलेगा x plus y upon one minus x y equal to tan c. और इसे और सरल करना चाहें तो हर में जो राशि उसे पक्षांतर कर देते हैं तो x plus y equal to one minus x y into tan c. और यदि सॉल्व करना चाहें तो मल्टीप्लाई कर देते हैं टेन सी, टेन सी, तो टेन सी को एक कांस्टेंट है जिसे हम एक और दूसरे कांस्टेंट से रिप्लेस कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा x plus y equal to c one into one minus x y, जहां पर सी वन इक्वल टू है टेन सी। तो ये जो मान हमें मिल रहा है यही अभिष्ट हल है दिए गए अवकल समीकरण का। अगला अवकल समीकरण दिया गया है sine cube x into d x by d y equal to sine y.
इसे सरल करने के पहले हम साइन क्यूब एक्स को सॉल्व कर लेते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि sine three x equal to मिलता है three sine x minus four sine cube x. Sine cube x को अगर आप लेफ्ट साइड पर ले आए तो ये four sine cube x equal to three sine x minus sine three x. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा sine cube x equal to one by four into three sine x minus sine three x. या फिर सरल करने पर आपको मिल जाएगा three by four sine x minus one by four sine three x. तो यहाँ से हमें मिल रहा है sine cube x equal to this. तो ये वैल्यू हम लेफ्ट साइड पर पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा three by four sine x minus one by four sine three x d x by d y equal to sine y. तो इस तरीके से हमें मिल जाएगा three by four sine x minus one by four sine three x और ये d x equal to sine y d y. दोनों पक्षों का समाकलन कर देते हैं तो ये आपको मिल जाएगा three by four sine x का समाकलन माइनस कॉस एक्स, फिर minus one by four sine three x का माइनस कॉस थ्री एक्स, तो माइनस से minus plus cos three x upon three equal to sine y का minus cos y plus c, जहां पर सी समाकलन नियतांक है। और ये कॉस वाई को हम लेफ्ट साइड पर ले आते हैं तो हमें मिल रहा है कि cos y minus three by four cos x plus cos three x upon twelve equal to c. तो ये दिए गए अवकल समीकरण का हल है, यही अभीष्ट हल है। अगला अवकल समीकरण दिया गया है d y by d x minus e का power y plus x equal to e का पावर x माइनस वाई। तो इस समीकरण को हल करने के लिए पहले e का पावर वाला जो पद है उसे राइट साइड पर शिफ्ट कर देते हैं, तो हमें मिल जाएगा e का पावर x प्लस वाई, ये पक्षांतर होकर राइट साइड पर जाएगा, और प्लस e का पावर x माइनस वाई। अब इन दोनों पदों से आप e का पावर x कॉमन ले सकते हैं, तो मिल जाएगा e का पावर y प्लस e का पावर माइनस वाई।
Y वाले जो पद है उसे एक तरफ़ ले आते हैं तो ये d d y by e का पावर y plus ई का power minus y equal to ये है ई का पावर x और dx। अब दोनों फलन का समाकलन करेंगे तो integration d y upon e का पावर y plus ई का power minus y equal to integration sign e का पावर x dx। इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा e का power two y plus one और ये e का पावर y dy, फिर ये e का पावर x dx। यहाँ पर हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और यह मान करके चलेंगे कि e का power y equal to t है, तो e का पावर y, e का power y d y equal to d t. तो इस तरीके से हमें मिल जाएगा डी टी अपॉन टी का power two plus one equal to integration sign e का पावर x dx। इसका समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा टेन इनवर्स टी, ये tan inverse t equal to e का पावर x plus सी, जहाँ पर c समाकलन नियतांक है। अब जो t है उसे रिप्लेस कर देते हैं e का पावर y से, तो हमें मिल रहा है tan inverse tan inverse e का पावर y equal to e का पावर x plus सी। तो ये दिए गए अवकल समीकरण का हल है, यही अभिष्ट हल है। और यदि इसे सॉल्व करना चाहें तो हम सॉल्व कर सकते हैं। E का power y equal to tan of e का पावर x plus सी। अगला अवकल समीकरण दिया गया है x into square root over one plus y square d x plus y into square root over one plus x square d y equal to zero. तो इसे सरल करने के लिए पहले हम पक्षांतर कर देते हैं इस पद को, तो मिल जाएगा minus y square root over one plus x square d y. अब x वाला पद एक तरफ और y वाला पद एक तरफ, तो ये x dx है, ये यहाँ पर गुणा हुआ है तो लेफ्ट साइड पर आकर के भाग हो जाएगा। इसी प्रकार ये माइनस वाई डी वाई और ये जो पद है लेफ्ट में गुणा हुआ है तो राइट में आ जाएगा भाग के रूप में। आगे इसे सरल करने के लिए हम पुनः प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और वन प्लस एक्स स्क्वायर को यदि हम you square से रिप्लेस कर दें तो मिल जाएगा two x d x equal to two u d u या फिर x d x equal to u d u. और इसी प्रकार यदि वन प्लस वाई स्क्वायर को हम we square से रिप्लेस कर दें तो मिल जाएगा two y d y equal to two v d v. Solve करने पर मिल जाएगा y d y equal to v d v.
इसका प्रतिस्थापन हम इस समीकरण पर कर देते हैं और आगे सरल करेंगे। तो x dx, इसको आप लिख सकते हो u d u upon one plus x square को हमने माना है you square, तो square root over u square solve करेंगे तो मिल जाएगा u। इसी प्रकार राइट हैंड साइड पर मिलेगा minus v d v upon v. और अब हम इसका दोनों पक्षों का समाकलन करते हैं। तो यहाँ से आप सॉल्व करेंगे तो अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा u, यहाँ सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा v और प्लस c, जहाँ पर c समाकलन नियतांक है। तो अल्टीमेटली मिल रहा है u plus v equal to c। U और v का जो मान है उसे हम रख देते हैं, तो ये मिल रहा है one plus x square plus one plus y square. ये u का मान, ये हमने u square लिखा है और ये we square, तो u का मान जो मिलेगा ये स्क्वायर रूट में है और ये मान भी जो है ये भी स्क्वायर रूट में है और ये इक्वल टू सी। तो यही दिए गए समीकरण का अभीष्ट हल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला अवकल समीकरण दिया गया है one minus x square d y plus x y d x equal to x y square d x. चर पृथक्करण करने का प्रयास करेंगे। तो ये वन माइनस एक्स स्क्वायर ये है डी वाई, ये डी एक्स वाले पद को हम राइट साइड पर शिफ्ट कर देते हैं, तो ये x y square d x minus x y d x. दोनों से यदि हम एक्स वाई को उभयनिष्ठ ले लें, दोनों पदों से एक्स वाई को उभयनिष्ठ ले लें, ये x y into y minus one d x. अब हम यहाँ पर पृथक्करण का उपयोग करते हैं। डी वाई ये वाला पद, फिर y के साथ y minus one, तो ये y into y minus one equal to x d x और अपॉन ये वन माइनस एक्स स्क्वायर। चर पृथक्करण हमने कर लिया है। अब इसको आंशिक भिन्नों के रूप में और इसको भी आंशिक रूप, आंशिक भिन्नों के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं, या फिर राइट को तो डायरेक्ट भी सॉल्व कर पाएंगे। लेफ्ट हैंड साइड को हम यदि आंशिक रूप में बदलें, आंशिक भिन्न के रूप में, तो ये आपको मिल जाएगा one by y minus one minus one by y ये डी वाई इक्वल टू, अब इसमें हम टू का मल्टीप्लाई कर देते हैं और टू का डिवाइड कर देते हैं, तो ये टू एक्स डी एक्स ये माइनस साइन के साथ में है और ये वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब दोनों पक्षों का यदि हम समाकलन कर दें अर्थात इस तरीके से, तो इसका समाकलन आपको मिल जाएगा लॉग y minus one, इसका समाकलन आपको मिल जाएगा लॉग y, इसका समाकलन आपको मिल जाएगा log of one minus x square plus c, जहाँ पर c समाकलन नियतांक है। जैसा कि आप जानते हैं कि integration sign f dash x upon f of x d x हो तो इसका समाकलन मिलता है log of f of x। देखिए, हर में जो पद है उसका अवकलन करने पर यदि अंश में जो दिया गया पद है वो प्राप्त हो तो इस तरीके से इसका समाकलन हमें ये प्राप्त होता है। तो ये मिल चुका है। अब ये जो वन बाई टू है इसको इस चर राशि की घात में लगा देते हैं और ये लॉग ए माइनस बी तो आपको मिल जाएगा log of a by b। फिर ये मिल रहा है log of square root over one minus x square. यहाँ पर हमें एक माइनस साइन लगाना होगा ताकि माइनस और माइनस प्लस हो जाए और फिर इस फलन का अवकलन करने पर हमें ये प्राप्त हो जाएगा। तो ये माइनस साइन के साथ में है और ये माइनस साइन और प्लस सी, और चाहें तो हम सी को लॉग सी से रिप्लेस कर सकते हैं। तो ये लॉग सी, क्योंकि लॉग सी भी तो कांस्टेंट ही है। अब इस पद को लेफ्ट साइड पर पक्षांतर कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा log of y minus one upon y plus log of square root over one minus x square equal to log c, जहां पर यह समाकलन नियतांक है। दोनों लेफ्ट में भी दोनों पद लॉग पे और राइट पर भी दोनों पद लॉग पर हैं, दोनों योग में हैं, तो इसका अर्थ है कि ये दोनों गुणा में आ जाएगा। ये y minus one into square root over one minus x square upon y equal to c, या फिर इसे आप और सरल करना चाहें तो लिख सकते हैं y minus one into square root over one minus x square equal to c y. तो यही दिए गए अवकल समीकरण का हल है जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला अवकल समीकरण दिया गया है one minus x square into one minus y d x equal to x y into one plus y d y. चर पृथक्करण विधि का उपयोग करेंगे क्योंकि ये x के साथ में दोनों पद गुणा में है और यहाँ पर भी जो पद हैं यह गुणा के रूप में दिया गया है। तो x वाले पद को इस तरफ रखते हैं तो वन माइनस एक्स स्क्वायर या डी एक्स और फिर इस x को लेफ्ट साइड पर पक्षांतर ले लेते हैं और ये y one plus y d y और ये वन माइनस वाई को फिर से पक्षांतर करके राइट साइड पर शिफ्ट कर लेते हैं। इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा one minus x minus x to d x equal to ये मिल जाएगा y plus y square upon one minus y d y. अब हम यहाँ पर दोनों पक्षों का समाकलन कर देते हैं कुछ इस प्रकार और प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे कि one minus y equal to यदि आप t लेते हैं तो minus d y equal to d t मिलेगा, या फिर आप d y equal to minus d t लिख सकते हैं। अब वन बाई एक्स का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा लॉग एक्स, एक्स का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा x square by two equal to नीचे वाला जो पद है ये t है और अंश में जो पद है y के स्थान पर आप लिख सकते हैं वन माइनस टी, मिल जाएगा वन माइनस टी और फिर y का स्क्वायर, तो ये वन माइनस टी का होल स्क्वायर और dy के स्थान पर dt माइनस चिन्ह के साथ में। तो राइट हैंड साइड को थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं पहले। ये minus sign one minus t plus one plus t minus two t upon t d t, तो ये आपका माइनस टी और प्लस टी वाला पद cancel, one plus one two, तो ये हमें मिल रहा है log x minus x square by two, ये वन माइनस टी है और वन प्लस ये टी स्क्वायर होगा, ए माइनस बी का whole square, a square plus b square minus two a b. तो इस प्रकार लेफ्ट साइड वही रहेगा और राइट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे तो वन प्लस वन टू, उसके बाद में plus t square minus t और minus two t minus three t upon t d t. Solve करना चाहें तो इसको अलग अलग लिख सकते हैं, two by t plus t minus three और ये डी टी, ये इस तरीके से। तो हमें मिल रहा है log x minus x square by two equal to minus sign two into log t plus t square by two minus three t plus c, जहां पर c समाकलन नियतांक है। अब t के स्थान पर हमने जो मान प्रतिस्थापित किया था उसे रख देते हैं, तो ये हमें मिल रहा है log x minus x square by two equal to minus sign. तो अब t के स्थान पर हम वन माइनस वाई पुट कर देंगे, तो ये minus sign two into log of one minus y plus one minus y का whole square upon two minus three into one minus y plus c, जहां पर c समाकलन नियतांक है। अब लॉग वाले टर्म्स को एक तरफ ले आते हैं, तो ये जो टू है इसे हम इस टर्म का स्क्वायर भी लिख सकते हैं और फिर माइनस साइन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये माइनस, ये भी माइनस और ये माइनस माइनस प्लस, इस तरीके से रूपांतरित हो जाएगा। इस टर्म को लेफ्ट साइड पर पुट कर लेते हैं तो ये आ जाकर प्लस हो जाएगा, प्लस दो पद गुणा में है, सॉरी दो पद लॉग के साथ में योग में है तो दोनों का गुणा हो जाएगा और लिख सकते हैं log into x, log of x into one minus y का होल स्क्वायर।
और फिर इक्वल टू इस पद को राइट साइड शिफ्ट कर लेते हैं तो ये एक्स स्क्वायर बाई टू फिर माइनस वन माइनस वाई का होल स्क्वायर है तो ये one plus y square minus two y upon two plus three into one minus y plus c. तो इसे सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर बाई टू और minus y square by two तो ये one by two x square minus y square. और उसके बाद one by two one plus y square minus two y plus three minus three y तो ये है log of x into one minus y का स्क्वायर। और सॉल्व करना चाहें तो इसे हम लिख सकते हैं कुछ इस तरीके से। ये है log of x into one minus y का whole square equal to one by two x square minus y square minus two y plus c dash. तो ये दिए गए फलन का, दिए गए अवकल समीकरण का हल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला दिया गया अवकल समीकरण है x plus y का whole square into d y by d x equal to a square. इसे सरल करने के लिए हम प्रतिस्थापन का उपयोग पहले ही करेंगे और यह मान करके चलेंगे कि x plus y equal to u। X के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा one plus d y by d x equal to d u by d x, या फिर आप लिख सकते हैं d y by d x equal to d u by d x minus one. तो x plus y का होल स्क्वायर है तो आप इसे लिख सकते हैं you square, फिर d y by d x इसको हम लिख सकते हैं d u by d x minus one equal to a square. Bracket open करके सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा u square d u by d x minus u square equal to a square. X वाले पद को एक तरफ रखते हैं तो ये d u by d x equal to u square plus a square. अब इसे पक्षांतर कर देते हैं तो ये u square d u upon u square plus a square equal to d x. आगे इस प्रकार लिख सकते हैं one minus a square upon u square plus a square और ये d u equal to d x. अब हम दोनों पक्षों का समाकलन करते हैं तो इसका समाकलन हमें मिल जाएगा u फिर minus a square a square तो कांस्टेंट है तो ये d u upon u square plus a square इसका समाकलन। तो ये होता है one upon a tan inverse x upon a equal to ये x plus सी जहाँ पर c समाकलन नियतांक है। अब u के स्थान पर हम x plus Y put कर देते हैं तो ये मिल जाएगा x plus y minus a square. अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ए स्क्वायर बाई ए मिल जाएगा a और फिर tan इनवर्स u तो ये x plus y upon a equal to x plus c. तो लेफ़्ट साइड पर ये x है, राइट साइड पर x है, दोनों कैंसिल हो जाएगा और हमें मिल जाएगा y equal to, इस पद को राइट में शिफ्ट कर देते हैं, a into tan inverse x plus y upon a plus c. तो ये दिए गए अवकल समीकरण का हल है, लिखेंगे कि यही अभिष्ट हल है।